नमस्कार, आप देख रहे हैं Paryavaran Post. हम आज पर्यावरण को लेकर काफी जागरूक हो चुके हैं और हम चाहते हैं कि हमारे आसपास का जो वातावरण हो वो सुरक्षित हो और अच्छा हो, ताकि हम अच्छा महसूस करें। लेकिन अनजाने में हमसे कुछ ऐसी गलतियां हो जाती है जिससे पर्यावरण को दूषित होना पड़ता है, यानी पर्यावरण जो है वो दूषित हो जाता है। तो आइए आज हम कुछ ऐसे ही तथ्यों पर बात करेंगे जो जिसमें हम सुधार करके अपने पर्यावरण को दूषित होने से बचा सकते हैं और अपने पर्यावरण को खूबसूरत बना सकते हैं।
मानव की गलती के चलते कहीं सड़क जाम, कूड़ा का पहाड़ लगा है तो कहीं बाढ़ तो कहीं सुखाड़ से तबाही मची है। आपको बताते हैं कि कैसे अपनी आदतों और अपने घर में ये छोटे-छोटे बदलाव करके पर्यावरण बचाने में आप बड़ा योगदान दे सकते हैं। सबसे पहले बात बिजली के इस्तेमाल करने पर। बिजली बचाएं, अपनी बिजली का इस्तेमाल कम करना पर्यावरण की सुरक्षा का एक आसान तरीका है। इसके साथ ही पेड़ लगाएं, उसकी देखभाल करें, सिंगल यूज plastic का उपयोग करने से बचें। आरओ की जगह यूएफ या यूए वाटर प्यूरिफायर घर ले आएं। आरओ पानी से ज़रूरी मिनरल्स हटा देता है और एक तिहाई पानी बर्बाद होता है। plastic की बोतलों में बिकने वाले प्रोडक्ट्स को ना खरीदें, इनकी जगह ग्लास या मेटल कंटेनर में मिलने वाले प्रोडक्ट्स खरीदें। किचन के सामान के साथ बार-बार नैपकिन ना खरीदें, इसके बदले कपड़े के रुमाल का प्रयोग करें। घर में सोलर वाटर हीटर इंस्टॉल करवा लें, बर्तन धोने के लिए इसी गर्म पानी का इस्तेमाल करें। अगर आपको कोई सामान कुछ समय के लिए नहीं चाहिए तो उसे खरीदने की बजाय दोस्तों से मांग लें, जैसे कि किताब, मूवी और कपड़े भी। अगर आपको एक ही बार पहनने के लिए चाहिए तो उन्हें दोस्तों से ही मांगना ठीक रहेगा। घर के सामान और सब्जियां बल्क में खरीद लें, जिससे बार-बार पैकेजिंग ना करनी पड़े। अपनी गाड़ी में कपड़े का थैला हमेशा रखें और बाजार से सामान लेने पर हर बार सामान पॉलिथीन में लाने की बजाय इस थैले में ही लाएं। घर पर किसी सेलिब्रेशन के लिए डिस्पोजेबल प्लेट्स की जगह घर के बर्तन या फिर पत्तलों का इस्तेमाल करें। बोतल के पानी का कम से कम इस्तेमाल करें। होटलों में अगर पानी साफ और फिल्टर्ड है तो वहीं इस्तेमाल करें। वह उस बोतल के पानी जैसा ही होगा जिसे हम शुद्ध समझकर पैसा खर्च करके खरीदते हैं। अगर आप तरह-तरह की रूम फ्रेशनर्स और एयर प्योरीफायर पर पैसा खर्च करते हैं तो रुकिए, आपके पास इसका रिप्लेसमेंट है जो बिल्कुल मुफ्त है। बार-बार रूम फ्रेशनर्स डालने से अच्छा है कि कुछ देर कमरों के दरवाजे और खिड़कियां खोल दें।
इस तरह के पर्यावरण से जुड़े अपडेट्स के लिए देखते रहें Paryavaran Post.